Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान Double jali cable design लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिजाइन को न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं। इस डिजाइन को आप बच्चों के sweater, ladies sweater, cardigan, jacket, shawl, stole, muffler, baby blanket किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। इन सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। चार के मल्टीपल देखिए, आप इसमें चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, फिर से चार, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ दो ही सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं छब्बीस फंदे, चार के मल्टीपल करके और दो फंदे एक्स्ट्रा। डिजाइन की ये पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा। ये डिजाइन बनाने में बहुत ही आसान है और इस डिजाइन को बनाने के लिए सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार ले लीजिएगा। तो पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। मैं हमेशा ही उल्टा बुनकर लेती हूँ, जिससे इसकी ये किनारी मुड़ती नहीं है। स्टिच के बाद यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब धागे को देखिए अपनी तरफ लेकर आएंगे, एक फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ है और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे। जब हम धागा अपनी तरफ करके दो फंदे का एक फंदा बनाते हैं तो जाली से फंदा वापस बढ़ जाता है। स्टिच के बाद ये हमने चार फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो फिर से देखिए, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, एक फंदे को ऐसे पलट के और सीधा कर देंगे, फिर बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे। ये बिल्कुल स्टार्टिंग जो यहाँ से होती है वही सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। धागा अपनी तरफ करके फिर दो फंदे में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक बना देंगे। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदे को पलट के ऐसे सीधा कर देंगे, फिर बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ और दो का एक बना देंगे। तो जो फंदा कम किया वो जाली से बढ़ा दिया। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, अब धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे, एक फंदे को पलट के ऐसे सीधा करेंगे, बैक साइड से दो फंदे में ऐसे सिलाई डाल देंगे और दो का देखिए ऐसे एक फंदा बना देंगे। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब फिर से धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे, एक फंदे को ऐसे पलट के सीधा करना है, फिर बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ है और दो का हम एक फंदा बनाएंगे। फिर से दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ करेंगे और ये देखिए इस एक फंदे को हम ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे। आपके जितने भी फंदे हों आप यही चार चार फंदे का डिजाइन इसमें बार बार रिपीट करते जाइए तो लास्ट में आपका एक ही फंदा बचेगा। धागा अपनी तरफ करके स्टिच को आप उल्टा बुन लीजिए, जिससे किनारे इसकी बिल्कुल सीधी रहेगी। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आज ये इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड। ये डिजाइन सीधी और उल्टी दोनों ही सिलाइयों पर बनता है, सिर्फ दो सिलाइयों का ही ये डिजाइन होता है। तो अब देखिए कैसे करेंगे। सिलाई हमें उल्टी ही बनानी है, लेकिन ध्यान से देखिए, पहला फंदा स्टिच है, इसे हम इस तरह से उल्टा बुन लेंगे। अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो दो फंदे उल्टे देखिए, एक और ये दो। अब इस तरह से लपेट कर एक जाली बनाएंगे और दो फंदे का इस तरह से एक फंदा उल्टा बुन देंगे। जो हमने यहाँ पर दो का एक किया उसके लिए लपेट कर जाली बना दी। तो यही चार फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो ध्यान से देखिए, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर इस तरह से लपेट कर एक जाली बनाएंगे और दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। दो फंदे हम इस तरह से बुन लेंगे फिर सिलाई के ऊपर लपेट कर एक जाली बना देंगे और इन दो फंदे का यहाँ पर एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। देखिए एक और ये दो फंदे हमने बनाए, इस तरह से सिलाई के ऊपर धागा लपेट देंगे तो जाली बन गई और इन दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। फिर से आपने दो फंदे बुन लेने हैं। यहाँ आप स्टार्टिंग से ध्यान रखिएगा कि ये स्टार्टिंग वाले दो फंदे बुनने के बाद लपेट कर जाली बनाइए, फिर दो का एक कीजिए, तो आपका डिजाइन बिल्कुल सही एडजस्ट होता चला जाएगा। तो ये दो फंदे बुनने के बाद इस तरह से लपेट कर एक जाली बनाएंगे, फिर दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक बना देंगे। फिर से दो फंदे हम देखिए एक और ये दो बनाएंगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे और ये वाले दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। तो दो का एक करने से फंदा कम होता है तो पहले जाली से बढ़ा दिया जाता है और लास्ट का फंदा स्टिच है, इसे हम ऐसे उल्टा ही बुन देंगे। तो दो ही सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं दो दो सिलाइयों को आप बार बार रिपीट करते जाएंगे तो इस तरह से बहुत ही प्यारा सा आपका ये डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.